दोस्तों, अक्सर आप अपने मुबाइल पर एरोडाइजमेंट आने की वAGजं़से प्रशान हो जाते हो, क्योंकि कई बार जैसे आप अपने मुबाइल को चार्जिंग से उतारते हो, तब आप देखते हो कि स्क्रीन पर एरोडाइजमेंट आ रही है, या फिर mobile की notification में भी कई बार आपको advertisement देखने को मिल सकती है तो मैं इसका reason आपको बताऊंगा कि किस तरह से ये advertisement आपके mobile पर आना शुरू हो जाती है और किस तरह से आप इन advertisement को mobile पर आना बंद कर सकते हो friends मेरे mobile की screen आप साथ में देख पा रहे हैं फिलाल मेरे mobile पर कोई भी advertisement नहीं शो हो रही है आप मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से ये advertisement आपके mobile पर आना शुरू हो जाती है देखे friends for example मैं आपको एक application के बारे में बता रहा हूँ देखे friends मैंने एक antivirus को google play store में open कर लिया है ये काफी अच्छा antivirus है अगर आप इसको install करना चाहें वीडियो की description में आपको इसका link मिल जाएगा ठीक है friends ये application मोबाईल में install हो चुकी है आप मैं इसको open करता हूँ यहाँ पर friends get start up पर click कर रहा हूँ यहाँ पर देखे friends start full scan यहाँ पर मैं फिलाल इसको skip कर रहा हूँ देखे friends यहीं से एरोडाइजमेंट का system शुरू होता है और जो एरोडाइजमेंट शुरू होने का process है वो बिल्कुल last में काफी short में दिया गया है may contain ads आप screen के last में बिल्कुल पड़ पाएंगे इसके बाद देखे हम जैसे ही okay पर click कर देंगे हमारे okay करने के बाद smart screen saver अब on हो चुका है यानि कि जब हम अपने phone को देखे मैं फिलाल जैसे off कर दूँगा इसके बाद अब हम दुबारा phone को जैसे on करेंगे तो advertisement आनी शुरू हो जाएंगे देखे फ्रेंड्स अब ये page आ चुका है और यहाँ पर काफी सारी advertisement आपको देखने को मिलती है क्योंकि हम इने advertisement को खुदी permission दे देते हैं जब कोई application हमें पूछती है कि हम आपके mobile में ये work करना चाते हैं हम उसको ध्याम से पढ़ते नहीं है option को क्लिक कर देते हैं तो हम अपने mobile के permission उसको दे देते हैं जैसे कि हमारे screen saver की permission हमने इस application को दे दी तो इस तरह से अब advertisement आनी शुरू हो गई और अगर आप भी इस तरह की advertisement से प्रशान है यहाँ पर आपको अलगलग तरह की काफी ads देखने को मिलती हैं तो इसको off करने का method मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि हर application में अगर advertisement लगाने का option दिया होता है तो उसको हटाने का भी option दिया होता है यह आपको three dots के जरिये मिल जाएगा या फिर जैसे हमारे mobile में setting का icon होता है उस तरह से भी आपको इसको off करने का option मिल जाएगा तो यहाँ पर देखी बेल icon के साथ में आप अगर देख आपको दिखाई देंगे इन पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो देखे setting का option खुल गया आपको setting पर क्लिक कर देना है हर application की friends अलगलग तरह की advertisement होती है और उनकी अलगलग जगा पर आपको setting का option मिलेगा जिस भी application के वजह से आपके mobile पर advertisement आ रही है सबसे पहले तो आपको वो पत करना पड़ेगा कि वो कौन सी application है और उसकी setting कहां पर है वो three dots के जरीए भी हो सकती है off या फिर setting वाले icon के जरीए भी off हो सकती है तो यहां पर देखे friends फिलाल यहां पर दो option on है हम इन दोनों option को off कर देंगे turn off इसका पर दूसरा option भी turn off यानि कि आप जब सीधा screen से फिलाल अगर हम इसको on करेंगे तो देखे वो advertisement यहां से हड़ चुकी है इस तरह से जो भी advertisement आपके mobile पर show हो तो आपने three dots पर पहले click करना है फिर आपने setting में जाना है और वहां पर आपको off करने का option मिल जाएगा और आप उस setting में जाकर वहां से advertisement को off कर सकते हो friends उमीद करता हूँ आप असानी से समझ गयोंगे कि किस तरह से advertisement mobile पर आना शुरू हो जाती है और किस तरह से आप advertisement को mobile से off कर सकते हो friends वीडियो अच्छे लगी है तो please वीडियो को like कर दीजिएगा हो सके तो अपने friends के साथ share कर दीजिएगा और अगर पहली बार आप हमारे चनल के इस वीडियो को देख रहे हैं तो साथ में चैनल को subscribe करने का link दिया हुआ है यहाँ पर click करके आप चैनल को subscribe कर सकते हैं और हम जल्दी मिलेंगे किसी और नहीं वीडियो के साथ